कर दो आज में आपको मैनिया उन्माद हर्षवाई इसके बारे में जानकरी देने वाला हूं लिए ओटरीक उसनाइध बेंड़ नियुक्ति कने लाज ईसना से वाला में बहुत धमल से मएं साइक आज मुवर्देत कर दो मुवर्देत काओł नियुक्तियाद कर दो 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 अए वुक्तिये से फिस new कि तो ये कोई भी उमर में बिमारी आसकTe कि पुरुषीस्तिरी को इसको सरीखी बिमारीर मतलब छाब आगे असमे कोई फरग नहीं है मुदर याज के दुट होति इसमें माथाब किताईजी की कोई बिमारी येज है तो बच्यों में बिमोरी Mirjya कि में वह स Carry aujourd के वहुआ होटी है k權ね करना पहाले होती है कि विटी काफी जो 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 से बोलना चालो कर देता है आ बात्चीत करना क्या ड़ोगा कर रहेb टो गोट से भागे भात लोग पहयचानते हैं, मेरा तो BENK बैलन्स बहत है, मैं करडोपतीम हूं। तो गोट Theौए Chiang High Support न बहुत है, तो आमदार पहिचानका है, ये खादार पहिचानका है। कि कुछ लोग बो दिने, मैं तो खासदारी हूँ, उनका तो पी-ए हूँ, या भी इलेक्शन में मैं लड़ने वागा हूँ, या प्राइम मिनिश्र के साथ में मेरे संबंध हैं, ऐसा वो बड़ी-बड़ी बाते करेगा, और ये बाते जब करगा है तो उससे बात करने में हम मतलब अपने कुछ महजा आता है, वो अधम उसमें एंज्वाइ कर सकते हैं, तो इस तरह से वो बाते करता है, और वो एक बात से दूसरी बात तक, दूसरी बात से तीसरी बात तक, मतलब ऐसा फ्लाइट आइडियास, मतलब वो उससा उड़ां भरता है हूँ, उसके विचा करना मानना चीह, ऐसा उसको लगता है, कोई भी उसका विरोद करता है, तो वो उसको, मतलब उससे जंजड मोल लेंगा, जगडा कर लेंगा, उसको प्रिशर डालेंगा, और वो खुद का ही जो है, वो बरावर ऐसा हो लेंगा, यह वेक्तिव पैसा के बहुत खर्चा करता ह मतलब कहीं से जाके उधार माल लाएंगा अपने पहिचान से उग बोलना, मेरे नाम लिखो, मैरे पिताजी का नाम लिखो, और माल लेके आएंगा, कुछ लोग बड़े-बड़े सौधे कर ढलते हैं, या बड़े-बड़े सौधे मतलब खरीदते हैं या बेच भी दालते ह बड़े अच्छे कपड़े पहनेंगे, बहनें लाएंगे, अंगूठियां, नेकलेस, और बहुत ही रन बिरमी कपड़े बहुत मतलग्शाज़ों करेंगे, अवरते बहुत ही जादा मेकप कर लेंगे और जो लोगों पो वो अपना जो presence है, वो बताते हैं, तो मैं present हुई है, ऐसा इस तरह को. इसमें जतना जादा pressure of speech रहता है, मतलब बोलने का pressure ज्यादा रहता है, flight रहती है, मतलब एक विचार से दूसरी विचार तक उडान लेता है वो, और फिर कभी-कभी इतना हो जाता है कि उसका बोलना भी हमको समझ गानिया, उसमें एनर्गी इतनी जादा रहती है, कि वो बहुत एनर्गी, इसमतलब घंटा दो घंटा वो सोता है, और घंटा दो घंटा सोने के बाउजुद भी, कि वो बहुत ही दिनबर एक्टिर है, घुमेंगा, फिरेंगा, एक गावबा में जाएंगा, वहां बड़े-बड़े लोगों से बात करेंगा, बड़े-बड़े साओदे कर रहेंगा, पैसा खर्च करेंगा भार गाव जाके, या फोल्विलर खरी लेंगा, इस भी करेंगा और बहुत काफी एंडर्जी उसमें रहती है, किसी से भी बात करना, वैली मिलना, तो लोगों को पार्टियां देना, खाना किलाना, शराब पिलाना, खुब भी शराब पिना चालू कर जाता है, लोग ऐसी सारे हरकते हैं कि लोग घर के परेशान हो जाते हैं, इसका करना के, पहले छोड़ा जादा बात करने माला विथी अब बहुत जादा बात करने लगता है और वह कम मानसिक समस्या बंजाते हैं, वो लोगों को मालम डिने पढ़ता है, तो जो चो समस्या ने बहुत जादा गंबिर रूप धरण किया रहता है, अब इसका इलाज क्या है तो इसका इलाज जो है वो मनोचिकिस्तक के पास में जाके ही सैकेडिस के पास में जाके इसका इलाज करना जरूरी है यह जब ऐब कर दकिंदाथ नी तो, आई आएकटिविटी है। इसमें दबाईय है, तो दबाईय उसको देना लगता है, तो दबाईय उसके वह ज़ता एंढ़, कर दकिंदाब सूलBut कि झाना थोकी खानकी वेड़को थे सुलक्त होती है। तौब सोनिके बाद में थीओ, फाए करने का प्रेशर, फाते करने का प्रेशर। energy वे नीर लेता है, ऐडो तो वो शंत हो जाता है। शंति सरहता है। तिर कुछ दभाईया हैं से मूर स्थेप्लडी की हैं, हमीं पंचे संतुलों कि मीकुम सांजितिती हैं, तो इसको दवाई दिनी पड़ती है और दवाईयों से भी वह न अच्छा हो जाता हैं कभी-कभी वह इतना ऑनकंट्रोल हो जाता है मतलब कभी ज़्यादा हो जाता है तो इसको पकड़ना भी पड़ाइगा, मतले कि इतना भी कभी ज्यादा हो जाता है। मेरे पास में काफी सारे ऐसे पेशंट आते हैं, कि वह चार-चार पाइच पाइच लोग उसको पड़ते तो उससे कंट्रोल नहीं होता ह। जब वह उसको छोड़ते हैं तो फिर उनको मातना चालो करें तो लोग बड़ी-बड़ी संगली डालके लाते मेरे पास में, कि इतना उसको इतनी ताकत आ जाती है उसको। यह जो बिमारी है यह डोपामिन जो ब्रेन में हमारे होता है न मस्तिष में डोपामिन होता है तो डोपामिन लेवल या नौरिपिनेफिरिन लेवल्स या सेड़डॉन लेवल्स जाना होने से यह बिमारी होती है ऐसा रिसर्च में बोला गया है तो डोपामी लेवल या नॉर इपिनेफरीन लेवल को कम करने के लिए दवाई दी जाती है। और भावना सुतुलंगनी के दवाई देने के बाद में वो ठीक होता है। मगर यह बहुत जादा वायलन्ट है, बहुत जादा एक्साइटेड है। तो फिर उसका इलाज करना जरूड़ी है शाप ठीकमेंट से। मैंने बहुत बहुत है कि बान के भी नहीं आता हूं। मतलब बानना पड़ता है, चार-चार लोग पकड़के लाते हैं। मतलब दूर भागते हैं। और इलाज करना बिल्कुल चाहते नहीं। मुझे कुछ नहीं हुआ है ऐसाप उनके। उनका इलाज को लाना यह एक बड़ी समस्या हो जाती है। तब उनको जब लेते हैं तो दवाईयां लिया तो दवाईयं से ठीक हो जाता है। अगर दवाईय लेना भी कभी ठीक नहीं होता तो उसको शॉक टीटमेंट देना भी कभी। जब ज़्यादा ही हो रहा है तो शॉक टीटमेंट देना भी कभी-कभी उचीत रहता है। अब यह दवाईय कितने दिन देना। तो दवाई उसकी छे मेने से लेके सालवर्द देना उसको ज़बूरी है। दवाई इसे वो कंट्रोल में थोड़ा आ गया है। 15 दिन में, एक मेने में कंट्रोल में आ गया है, तो होता क्या है कि ये लोग दवाई अपनी बंद करता ले। तो जो एक्चुली जो सोर से समस्या का मूड रूप जो है बिमारी विरिंद में हैं, वो संदुलन तो हुआ ही नहीं, फिर से वो जोग लेता है। और फिर वो बिमार जैसी के वैसे हुजाती है। इसलिए उसका हिलाज छे मेने से लेके सालवर्द करना जरूरी है। इसलिए नहीं के साथ में, उनको डर लगता है। या उनको अपने गाव में जाके काम करना है। क्योंकि उनकी रोजी-रोटी उनके हाथ के ऊपर रहती है। काम करना है। या उनके साथ में रहने के लिए कोई वेक्ती नहीं है। तो हम उसको हमारे पास में रखते हैं, रिष्टतार उनको वापस भेतेते हैं, उसका इलाज करके हम उनको वापस लेके जाने के लिए बोलते हैं, तो ये भी विवस्ता हमारे पास में हैं, तो लोगों को कापी सुमिधा हो जाती है, तो ये मैनिया जो है, इसका इलाज पूर फ्रिर से उसको मैन आ सका है। मतले उनमध यह रचिवाईव फिर से उसको यह दवरा पड़ सकता है। या फिर उसको कभी डिप्रेशन का, नेराशा का खताश का दवरा, उदासिंदा का दवरा भी बड़ सकता है। तो यह एक बार हाइपर, एक बार डाउन आयों. मतलब ऐसा नहीं होना चीए, इसके लिए बूर संतुलन, यह भावना संतुलन की दबाई दिया, तो उसका उपर नीचे होना, सम्होन यह फिर वो नॉर्मल रह सकता है। यह सभी लोग, मैनिया के लोग, हर्शे वायू के लोग जो है, यह अपनी जिन्दगी अच्छी तरह से काटे, अच्छी तरह से बिताते हैं। वाकि एक बार दौरा निकल गया, तो पुरी तरह से अच्छी रहते हैं। तो उनको बात में थोड़ा सा भी उनको इनकी शक आता है, यह उनके घरवाल उनको शक आता है, कि नहीं थोड़ा ज्यादा बात करना उने चालू किया, तो तुरन दवाई चालू करना डौक्टर के बास में जाना जरूरी है। तो इस तरह से हम इनका इलाश करते हैं। पेज भी है, उसको भी लाइक करो, शेर करो, फालो करो, हमारा वेबसाइट है महां जाके आपको काफी सारी जानकारी मिल सकती है। और हमारा जो मिशन है, Mental Health for All, सबके लिए मानसिक स्वास्त है। हमारे पूरे देश में, सबको मानसिक स्वास्त हैं। और जो उनको मानसिक स्वास्त नहीं है, अस्वास्त है, मतलब उनको मिमारी है। उनका इलाज भी पूरी तरह से होके, वो अपना जीवन अच्छी तरह से बिता सखेंगे। इसलिए हम खड़े हैं। तो इसलिए ये हमारे मीशन में आपका सहयोग, आपकी पार्टनर्शिप जरूरी है। और इसके लिए मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूँ। मुझे विश्वास है कि आप पूरी पार्टनर्शिप हमको देंगे। तो थैंक्यू वेरी मच्च, सी यू बायोग। प्यू झाल झाल मुझे दिए नही तो आपको रूरी यापको रिक्वेस्ट